Hello everyone, welcome to the current affair session. और आज के इस करंट अफेयर सेशन में डिस्कस करेंगे 4 नवंबर के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को एक एक करके। सबसे पहले तो डिस्कस करेंगे एमसीक्यू और फिर डिस्कस करेंगे उससे जुड़ी हुई उन सभी डिटेल्स को जो भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो बता दूं, आप हमारे फिजिक्स के एमसीक्यू के डेली क्लासेस देख सकते हैं और इससे जो है आपको एनटीपीसी और आने वाले सभी एग्जाम में जिसमें भी साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा। चलिए आप देखते हैं आज के क्विज। और ये जो क्विज है इसके आंसर्स आपको खुद देकर अपने जो प्रिपरेशंस है उसको टेस्ट करना है कि आप 10 में से कितने स्कोर कर पाते हैं। इस स्कोर को आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो देखते हैं आज का क्विज। आज के क्विज में जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है, कल्पना चावला कार्गो स्पेसक्राफ्ट कौन से अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया है? दूसरा क्वेश्चन है, discovery the heritage of Assam नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग प्रतियोगिता के 10 मीटर राइफल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक किसने जीता है? उसके बाद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने पूर्व जो मुख्य वित्त अधिकारी हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के मुख्य वित्त अधिकारी कौन नियुक्त किए गए हैं? अगला क्वेश्चन है, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? ध्यान रखेंगे यह जो है विश्व शिक्षक दिवस है। आगे बात करते हैं क्वेश्चंस की। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर का पहला सोमवार किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? अक्टूबर का जो पहला सोमवार होता है वह किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? अगला क्वेश्चन है, एयर इंडिया वन, जो एयर इंडिया वन है जो एक विमान है प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के लिए खरीदा गया है। क्वेश्चन है कि यह किस कंपनी से खरीदा गया है? अगला क्वेश्चन है, स्वच्छता के छः साल बेमिसाल, स्वच्छता के छः साल बेमिसाल किस मंत्रालय द्वारा एक अभियान शुरू किया गया है? अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे पहली इंश्योरेंस अदालत, भारत की सबसे पहली इंश्योरेंस अदालत का आयोजन कहाँ किया गया? और लास्ट क्वेश्चन है, इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? जो इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन है इसके नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? इसके जो आंसर्स है मैं इस वीडियो के लास्ट में दूंगा, जिससे आपको अपने आंसर्स को मैच करना है और उसके बाद जो भी स्कोर आप स्कोर करते हैं उसे कमेंट बॉक्स में लिखना है। यदि आपका स्कोर 5 से ऊपर होता है तो थोड़ी सी आपकी करंट अफेयर्स ठीक हो रही है और अभी आपको और भी मेहनत करने की आवश्यकता है। यदि आपका क्वेश्चन जो है 8 या 9 सही होता है तो आपका जो करंट अफेयर्स है वह काफ़ी अच्छा हो चुका है। चलिए अब डिस्कस करते हैं आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को एक एक करके। आज का जो पहला क्वेश्चन है वह है, गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित करने की कौन सी वर्षगांठ बनाई गई है जिसके अवसर पर गंगा उत्सव का आयोजन किया गया है? जिसके अवसर पर गंगा उत्सव का जो आयोजन है वो किया गया है।
ऑप्शन है ग्यारह, बारह, चौदह या फिर पंद्रह। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, जो गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी बनाने की वर्षगांठ है वह बारहवीं वर्षगांठ है। थोड़ा सा बात करते हैं इसके बारे में डिटेल में। तो गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी बनाने के रूप में मान्यता दी गई है और इसका बारहवां जो वर्षगांठ है वह मनाया जा रहा है और इसी के अवसर पर गंगा उत्सव का भी आयोजन किया गया है। और यह जो उत्सव है यह दो नवंबर से चार नवंबर तक, कब से कब तक? दो नवंबर से चार नवंबर तक मनाया जाएगा। और इसका आयोजन कौन कर रहा है? इसका आयोजन किया जा रहा है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और इसके साथ ही साथ जल शक्ति मंत्रालय द्वारा, जो भारत सरकार के अधीन कार्य करते हैं, इनके द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। इस अवसर पर एनसीसी मतलब कि नेशनल कैडेट कोर द्वारा पौधारोपण कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। यहाँ पे एक चीज़ जानने योग्य है कि जो गंगा नदी है वह गंगोत्री से भागीरथी नदी के रूप में निकलती है और आगे जाकर यह जो है देवप्रयाग में अलकनंदा नदी से मिलने के बाद गंगा नदी का निर्माण करते हैं। इसकी कुछ सहायक नदियां भी हैं जैसे यमुना, गंडक, घाघरा, काली नदी, शांग, रामगंगा और इसके साथ ही साथ ये जो सहायक नदियां हैं यह ग्यारह राज्यों से आती है और गंगा में मिलती है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। वायु की गुणवत्ता की सुधार के लिए बाईस सौ करोड़ रुपए जो है वो कितने राज्यों को दिए जाएंगे? टोटल इसमें बाईस सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और यह जो रुपए हैं यह कितने राज्यों को दिए जाएंगे? ऑप्शन से पंद्रह, सोलह, सत्रह या फिर अठारह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये जो बाईस सौ करोड़ रुपए हैं यह दिए जाएंगे टोटल पंद्रह राज्यों को, जो वायु की गुणवत्ता है उसको सुधार करने के लिए। चलिए बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो जो भारत सरकार के द्वारा बाईस सौ करोड़ रुपए का टोटल जो खर्च किया जाएगा वायु की गुणवत्ता में सुधार के लिए, यह टोटल पंद्रह राज्यों को दिया जाएगा। कितने राज्यों को? टोटल पंद्रह राज्यों को। और इसमें जो है वायु की गुणवत्ता को सुधार के से संबंधित जो कार्य है वह किया जाएगा। यह राशि जो है वो पंद्रहवें वित्त कमीशन के निर्देशों पर जारी किए जाएंगे। इसमें जो शामिल राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक, झारखंड, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल। ये जो राज्य हैं ये शामिल हैं। इनके अलावे कुछ और भी राज्य इसमें शामिल है। टोटल पंद्रह इसमें राज्य शामिल है। महाराष्ट्र को सबसे अधिक जो है तीन सौ छियानवे पॉइंट पाँच करोड़ रुपए मिलेंगे। इसके साथ ही बता दें जो पंद्रहवें वित्त आयोग है उसके जो अध्यक्ष हैं वो है नंद किशोर सिंह। अध्यक्ष कौन है? नंद किशोर सिंह है और इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
100% टैक्स में छूट इलेक्ट्रॉनिक वाहनों पर देने वाला पहला राज्य कौन बना? ऑप्शन है तमिलनाडु, तेलंगाना, पंजाब या फिर मध्य प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, तमिलनाडु पहला ऐसा राज्य बना है जिसने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर 100% टैक्स दिया है, जो टैक्स है उसमें छूट दिया है। ठीक है, थोड़ा सा बात करते हैं इसके बारे में और डिटेल में। तो 100% टैक्स में छूट देने वाला जो पहला राज्य है वह तमिलनाडु है, जो इलेक्ट्रिक वाहनों पर 100% छूट देगा, मतलब कि कोई भी जीएसटी उस पर नहीं लगेगा। इस राज्य में पहले ही 50% छूट दिया जा चुका था, जिसे अब 100% कर दिया गया है। तमिलनाडु जो है मोटरसाइकिल का उत्पादन करने वाला एक बड़ा राज्य है, जो लगभग 35% दोपहिया वाहन मतलब कि मोटरसाइकिल वाहनों का निर्माण करता है। तमिलनाडु में इलेक्ट्रिक वाहन पार्क की भी स्थापना की जा रही है, जहां पे इलेक्ट्रिक वाहन बनाए जाएंगे। यहाँ पे एक चीज़ और जानने योग्य है कि केंद्र सरकार द्वारा इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री को बढ़ाने के लिए एक नया इनिशिएटिव जो है शुरू किया था। उस इनिशिएटिव का नाम है फेम, और फेम का फुल फॉर्म है faster adoption and manufacturing of hybrid and electric vehicle. इसका फुल फॉर्म जो है वो इम्पोर्टेंट है, कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। और अभी जो है इसका दूसरा संस्करण देश में चल रहा है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने भारत की पहली सोलर से चलने वाली मिनिएचर ट्रेन की शुरुआत की? ये जो मिनिएचर हैं, काफ़ी पुराने पेंटिंग्स जो होते हैं उनका कलेक्शन होता है, और इससे चलने वाली जो एक ट्रेन है, किससे? सोलर से। एक ट्रेन जो सोलर से चलेगी उसमें ये जो मिनिएचर हैं ये लगाए गए हैं, और इससे जो है पर्यटन को बढ़ावा देने के साथ ही साथ लोगों को इन प्रकार के पेंटिंग से भी अवेयर किया जाएगा। और यह जो ट्रेन है यह कहाँ चल रही है, किस राज्य में चल रही है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, केरल, तमिलनाडु या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह जो ट्रेन चल रही है वह केरल राज्य में चलाई जा रही है, केरल सरकार के द्वारा। बात करते हैं थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल में। तो केरल ने जो है हाल ही में भारत की पहली मिनिएचर ट्रेन जो सोलर ऊर्जा से चलती है उसको शुरू की है। इसकी शुरुआत जो है वो पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से की गई है। इसके ऊपर टोटल 60 करोड़ रुपए जो है वो खर्च किया गया है। कितना? 60 करोड़ रुपए खर्च किया गया है और इसका उद्देश्य पर्यटन को बढ़ावा देना है तथा बच्चों को आकर्षित करना है पेंटिंग के प्रति। केरल ने हाल ही में सबसे बेहतर शासित प्रदेश के रूप में अपना जो है वो पहचान बनाया है। साथ ही डिजिटल शिक्षा के रूप में, मतलब कि डिजिटल एजुकेशन के रूप में यह जो राज्य है यह प्रथम स्थान पर रहा। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन है। और यहाँ के राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। कौन है? आरिफ मोहम्मद खान। यहीं पर जो है कालीकट बंदरगाह है, जहाँ पर सबसे पहले वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत आया था। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने लखनऊ एयरपोर्ट किस कंपनी को 50 साल के लिए कॉन्ट्रैक्ट के रूप में सौंपा है? ऑप्शन है Adani group, Reliance group, टाटा सन्स या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने लखनऊ एयरपोर्ट के साथ साथ और पांच जो एयरपोर्ट हैं, मतलब कि टोटल छह एयरपोर्ट हैं, इनको अडानी ग्रुप को सौंपा है। किसको? अडानी ग्रुप को। थोड़ा सा बात करते हैं इसके बारे में और। तो जो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, जिसको शॉर्ट में एएआई कहा जाता है, इसने 50 सालों के कॉन्ट्रैक्ट पर 6 एयरपोर्ट जो है अडानी ग्रुप को सौंपा है। इसमें प्रमुख रूप से जो जो एयरपोर्ट हैं वो है लखनऊ, अहमदाबाद, जयपुर, बेंगलुरु, तिरुवनंतपुरम और गुवाहाटी जो एयरपोर्ट है इसमें शामिल है। एयरपोर्ट का संचालन पूर्व में कौन कर रहा था? तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया कर रही थी, जो भारत सरकार का एक उपक्रम है, एक कंपनी है। अगला क्वेश्चन है, मुंबई पोर्ट ट्रस्ट के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है राजीव जलोटा, गुरदीप सिंह, एस एस देसवाल या फिर संजय भाटिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है इसके जो नए अध्यक्ष बनाए गए हैं वो बनाए गए हैं राजीव जलोटा। कौन बनाए गए हैं? राजीव जलोटा बनाए गए हैं। यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखें, इससे पहले ये जो मुंबई पोर्ट ट्रस्ट है इनके अध्यक्ष संजय भाटिया थे और ये जो संजय भाटिया है इनको महाराष्ट्र का अभी जो है लोक आयुक्त बनाया गया है। क्या बनाया गया है? लोक आयुक्त बनाया गया है। राजीव जलोटा जो है पहले जीएसटी के कमिश्नर थे महाराष्ट्र में। कहाँ? जीएसटी के कमिश्नर थे महाराष्ट्र में। मुंबई पोर्ट ट्रस्ट जो है भारत का एक सबसे पुराना बंदरगाह में से एक है, जिसका प्रयोग पुर्तगालियों के समय से किया जा रहा था। ठीक है, तो काफी पुराना यह बंदरगाह है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे हैं और राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया? ऑप्शन है महेंद्र सिंह धोनी, शेन वाटसन, हरभजन सिंह या फिर युवराज सिंह। तो युवराज सिंह ने तो अपने संन्यास को कैंसिल करते हुए वापस खेलने का जो है वो मन बना लिया है। हरभजन सिंह ने जो है आईपीएल खेलना चाहा था लेकिन आईपीएल से पहले ही वापस लौट आए थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शेन वाटसन। शेन वाटसन ने जो है क्रिकेट के सभी प्रारूपों से वापस आने मतलब कि संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। थोड़ा सा बात करते हैं तो ये है शेन वाटसन। यदि आप क्रिकेट प्रेमी हैं तो इनको बहुत ही अच्छे तरीके से पहचानते होंगे। जो चेन्नई सुपर किंग है इससे जो है ये खेलते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इनके कैरियर के बारे में थोड़ा सा। तो एयरटेल जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं शेन वाटसन, इन्होंने अपने संन्यास की घोषणा कर दी है और इन्होंने सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। इन्होंने टोटल उनसठ टेस्ट, 190 वनडे और अंठावन टी ट्वेंटी मैच खेले। इन्हें 2017 में प्रमुख रूप से ऑस्ट्रेलिया के T twenty player of the year का भी अवार्ड जीता था। इसके साथ ही बता दें, ऑस्ट्रेलिया की ओर से इन्होंने दो क्रिकेट वर्ल्ड कप और दो आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी भी जीतने में अपने टीम का साथ दिया था, उस टीम के हिस्सा बने थे। इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत 2002 में की थी दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ। किसके खिलाफ? तो दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की थी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पाकिस्तान बॉर्डर को प्रकाशमय करने हेतु ऊर्जा कहां से उपलब्ध कराया जाएगा? ऑप्शन है पंजाब, राजस्थान, गुजरात या फिर जम्मू कश्मीर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो राजस्थान है, राजस्थान में एक सोलर प्लांट और इसके साथ ही साथ एक विंड एनर्जी प्लांट लगाया जा रहा है, जिसके द्वारा पाकिस्तान का जो बॉर्डर है उसको जो है लाइटनिंग दिया जाएगा, जिससे भारतीय सेना को तथा बॉर्डर में बीएसएफ को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी। तो इसके लिए जो है ultra mega renewable energy power park जो है स्थापित किया जा रहा है राजस्थान में, और यह जो है बेसिकली एनटीपीसी के द्वारा और इसके साथ ही साथ solar energy corporation of India के द्वारा लगाया जा रहा है यह पार्क। और ध्यान देंगे इससे टोटल 8000 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। कितना? तो 8000 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा। पवन ऊर्जा से टोटल जो है 4310 मेगावाट और सोलर ऊर्जा से 3760 मेगावाट ऊर्जा का उत्पादन किया जाएगा। इसमें जो है राजस्थान सरकार की Rajasthan renewable energy corporation limited भी पार्टिसिपेट करेगी और इन दोनों कंपनियों के साथ कॉन्ट्रैक्ट में हिस्सा बनेगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं और राज्यपाल हैं कलराज मिश्र। राज्यपाल कौन है? तो कलराज मिश्र हैं। यहाँ पे कांग्रेस की सरकार है। चलिए बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड किस कंपनी के साथ डिजिटल सेवाओं के लिए समझौता करेगी? ऑप्शन है गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम या फिर इंफोसिस। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड है, मतलब कि आईओसीएल है, इसने जो आईबीएम आईबीएम के साथ जो है समझौता किया है और ये जो आईबीएम है इससे जो है डिजिटल सेवाएं लेंगी और इसके लिए जो है आईबीएम ने काम शुरू भी कर दिया है। आईबीएम ने जो आईओसीएल है उसके कस्टमर को अच्छे फीडबैक देने के लिए तथा जितने भी आईओसीएल के पंप्स होते हैं उनके जो कस्टमर्स होते हैं उनके बीच रिलेशन स्थापित करने के लिए एक ऐप भी बनाया है और इस ऐप का नाम है Indian oil one mobile, Indian oil one mobile application. और इसमें प्रमुख रूप से कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन मैनेजमेंट सिस्टम को भी तैयार किया गया है। आईबीएम के जो सीईओ हैं वो हैं अरविंद कृष्णा और इंडियन ऑयल के जो कॉरपोरेशन लिमिटेड के जो चेयरमैन हैं वो हैं श्रीकांत माधव वैद्य। कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य हैं। इंडियन ऑयल की स्थापना 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को हुई थी। कब हुई थी? 30 जून उन्नीस सौ उनसठ को। और इसकी मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। कहाँ? नई दिल्ली में। चलिए बात करते हैं आगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा हाल ही में किस बैंक के ऊपर नियमों को तोड़ने के लिए जुर्माना लगाया गया? तो ऑप्शन है Yes bank, Punjab and Sind bank, D C B bank, D C B bank या फिर कोटक महिंद्रा बैंक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो डीसीबी बैंक है इसके ऊपर जो है प्रमुख रूप से आरबीआई द्वारा जुर्माना लगाया गया है। तो कितना जुर्माना लगाया गया? तो टोटल 22 लाख, टोटल 22 लाख का जुर्माना लगाया गया है। ठीक है, टोटल 22 लाख का जुर्माना लगाया गया है, ध्यान रखेंगे 22 लाख है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे जो है जियो पेमेंट बैंक के ऊपर भी जुर्माना लगाया गया है। जियो पेमेंट बैंक के ऊपर कितना जुर्माना लगाया गया है? तो जियो पेमेंट बैंक के ऊपर 1 करोड़ का जुर्माना लगाया गया है। जो डीसीबी बैंक है उसके ऊपर 22 लाख रुपए और जो जियो पेमेंट बैंक है उसके ऊपर 1 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। इन दोनों के ऊपर म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस से संबंधित जो कार्य होते हैं उसमें छेड़छाड़ और तथा गलत तरीके से काम करने के लिए जुर्माना लगाया गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है? तो शशिकांत दास है। और इसमें टोटल 4 डिप्टी गवर्नर हैं। कौन कौन वो हैं? देखिए, बीपी कानूनगो, एम के जैन, एम डी पात्रा और राजेश्वर राव। बीपी कानूनगो, एम के जैन, एम डी पात्रा और राजेश्वर राव इसके डिप्टी गवर्नर हैं। ठीक है, आरबीआई की स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में है। तो ये थे इस चीज़ से जुड़ी हुई कई सारी इन्फॉर्मेशंस जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल के लिंक के द्वारा। टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। ठीक है, आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है जो World Wide Fund Water Risk Filter Support, World Wide Fund Water Risk Filter Support की रिपोर्ट है 2020 की, उसके अनुसार भारत के कितने शहर में पानी की गंभीर समस्या है? ग-, पानी की जो समस्या है मतलब कि जो जल की समस्या है उससे ये जो शहर पीड़ित है। ऑप्शन है 30, 40, 45 या फिर 28। तो भारत में कुल ऐसे 30 जो शहर हैं वो पानी की बहुत ही कठिन समस्या से गुजर रहे हैं। और थोड़ा सा बात कर लेते हैं और इसके बारे में, तो इसमें कौन-कौन से शहर हैं? इसमें है जयपुर, अमृतसर, इंदौर, श्रीनगर, बेंगलुरु और इसके साथ ही साथ मुंबई, विशाखापत्तनम, ये जो देश है, और इसके साथ ही साथ कोझिकोड, ये जो प्रमुख शहर हैं इनमें जल की जो समस्या है वो काफ़ी विशाल है, काफ़ी अधिक है। और इसके साथ ही आगे बात करें वैश्विक स्तर पर, मतलब कि ग्लोबल लेवल पर Jakarta, Beijing, Johannesburg, Hong Kong, Rio de Janeiro, ये जो रियो डी जेनेरियो है ये बेसिकली ब्राज़ील में है, जहाँ पे ओलंपिक खेल का भी आयोजन किया गया था। इसके साथ ही साथ मक्का जो कहाँ है, सऊदी अरब में है, जकार्ता आपका इंडोनेशिया में है, बीजिंग चीन में, जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में। ठीक है, तो इन जो शहर है देश के और साथ ही साथ विदेशों के, जहाँ पर जो पानी की समस्या है वो काफ़ी ज़्यादा जटिल है, काफ़ी ज़्यादा यहाँ जो है जल की समस्या है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएनएस ऐरावत खाद्य सामग्री तथा राहत सामान लेकर हाल ही में कौन सा देश पहुंचा? ऑप्शन है सूडान, मालदीव, जिबूती या फिर मालावी। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा जो आईएनएस ऐरावत है हाल ही में सूडान पहुंचा है खाद्य सामग्रियों को लेकर और देश को राहत पहुंचाने के लिए।
और इसके लिए एक जो एक जो मिशन है उस मिशन का नाम है सागर मिशन। और इसी मिशन के तहत जो आईएनएस ऐरावत है वह सूडान गया है खाद्य सामग्रियों को लेकर सूडान को राहत पहुंचाने के लिए, ठीक है, ताकि कोविड नाइन्टीन के जो असर है उससे देश उभर सके, सूडान देश उभर सके। ध्यान देंगे ये जो सागर मिशन परियोजना है या फिर जो योजना है वह 2015 में शुरू की गई थी महासागरीय देशों में जो है बेहतर संबंध स्थापित करने के लिए, ताकि भारत के साथ कोऑर्डिनेशन अच्छे तरीके से किया जा सके। सागरमाला परियोजना जो है यह विशेष तौर पर जो है सामानों के बेहतर परिवहन से संबंधित है। ये जो सागर मिशन है ये तो अलग है, और एक है आपका सागरमाला परियोजना जिसमें जो सामान है, जो सामानों की परिवहन है उसको बेहतर बनाने के लिए, जल्द से जल्द एक स्थान से दूसरे स्थान पहुंचाने के लिए कंडीशंस को बेहतर बनाना है। इसमें सभी प्रकार के जितने भी यातायात के स्रोत हैं, जैसे कि जल से, समुद्र से, मार्ग से, सड़क मार्ग से, इन सभी चीज़ों को दुरुस्त करके जो शिपिंग है उसको काफ़ी जैसे ज़्यादा तेज़ बनाना है, काफ़ी तेज़ बनाना है शिपिंग को, ताकि सामान जो है एक स्थान से दूसरे स्थान तक काफ़ी तेज़ी से पहुंच सके। तो जो है इससे भारत में जो है शिपिंग की जो इंडस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा जो है फल फूल सके और उसमें प्रॉफिट का जो वैल्यू है वो बढ़ता जाए, ठीक है। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अब चलिए हम लोग देखते हैं जो क्विज था हमारा उसके इंपॉर्टेंट जितने भी क्वेश्चन हैं उनके सभी के आंसर को एक एक करके जो है देखेंगे। आप जो है आंसर्स को मैच करने के बाद जितने भी स्कोर होंगे उसको कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। तो चलिए देखते हैं अब जो है क्विज का जो आंसर है उसको एक एक करके। तो जो हमारा जो सबसे पहला क्वेश्चन था वो क्या था? सबसे पहला क्वेश्चन था, कल्पना चावला कार्गो स्पेसक्राफ्ट कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा नासा के द्वारा। किसके द्वारा? नासा के द्वारा। Discovery the heritage of Assam नामक जो पुस्तक लिखा गया है यह किसके द्वारा लिखा गया है? तो यह जो पुस्तक है यह लिखा गया है पदमपानी बोरा के द्वारा। किसके द्वारा? पदमपानी बोरा के द्वारा। और इसकी लॉन्चिंग जो है वो जितेंद्र सिंह ने की थी। जितेंद्र सिंह जो है वो केंद्रीय मंत्री हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऑनलाइन शूटिंग प्रतियोगिता के 10 मीटर राइफल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक किसने जीता था? तो यह जो स्वर्ण पदक है यह जीता था विष्णु शिवराज पांडियन ने। किसनु, किसने जो है? Vishnu Shivraj Pandian, Vishnu Shivraj Pandian. State Bank of India ने जो है वह मुख्य वित्त अधिकारी के रूप में नियुक्त किया है किसे? तो यह जो मुख्य वित्त अधिकारी हैं यह है चरणजीत सिंह अट्टा। कौन? चरणजीत सिंह अट्टा है। इसके बारे में मैंने काफी बार जिक्र भी किया था। यदि आप कंटिन्यूअस करंट अफेयर्स देख रहे होंगे तो और उसका रिवीजन अच्छे ढंग से कर रहे होंगे तो आपको याद होगा। आगे बात करते हैं विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो यह जो विश्व शिक्षक दिवस है यह मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। कब? 5 अक्टूबर को। 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है, भारत में शिक्षक दिवस मनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर का पहला सोमवार किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अक्टूबर का जो पहला सोमवार है यह मनाया जाता है विश्व निवास दिवस के रूप में। विश्व निवास दिवस के रूप में मनाया जाता है, मतलब कि वर्ल्ड हैबिटेट डे के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, आगे क्वेश्चन है, एयर इंडिया वन जो है वह विमान प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के लिए खरीदा गया है। यह खरीदा गया है बोइंग कंपनी से। कौन सी कंपनी? बोइंग कंपनी, जो अमेरिका कंपनी है। स्वच्छता के छह साल बेमिसाल, यह जो प्रोग्राम है, जो कैंपेन है या फिर जो अभियान है, यह जो है भारत सरकार की शहरी आवास मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। किसके द्वारा? शहरी आवास मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। इसके बाद जो अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे पहली इंश्योरेंस अदालत कहाँ लगाई गई थी? तो रांची में लगाई गई थी। रांची मतलब कि झारखंड, झारखंड की राजधानी रांची में भारत की सबसे पहली इंश्योरेंस लोक अदालत लगाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? तो जो इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन की नए अध्यक्ष हैं वो बनाए गए हैं राजकुमार राव। कौन? राजकुमार राव। और ये जो राजकुमार राव हैं यह यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के सीईओ और एमडी भी हैं, सीईओ और एमडी भी हैं। तो ये थे 10 क्वेश्चन के आंसर्स। कितने क्वेश्चन आपके सही हुए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके साथ ही साथ किसी प्रकार का कोई सजेशन है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। मिलते हैं कल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप हर दिन सुबह चार बजे इस करंट अफेयर्स सेशन से जुड़े और अपने जो करंट अफेयर्स की तैयारी है इसको और भी बेहतर बनाएं। चलिए मिलते हैं कल के करंट अफेयर्स में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।